साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। जिस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर जी का स्टेटमेंट आ रहा है, सातवें चरण बहाली और निवाली को लेकर आप लोग लगातार देख पा रहे होंगे अलग अलग न्यूज में स्टेटमेंट निकल के आ रहा है सातवें चरण बहाली और निवाली को लेकर। और थोड़ी देर पहले जो है अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल पर ट्वीट किया गया है सातवें चरण बहाली और निवाली से संबंधित। जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे प्रोफेसर चंद्रशेखर जी का ये Twitter हैंडल है और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सेवेंथ फ़ेज़ शिक्षक नियोजन निवाली पर मैंने हस्ताक्षर कर दिया है, अब ये कैबिनेट में जाएगा। 2023 में शिक्षा विभाग में तीन लाख से अधिक नौकरी मिलेगा। महागठबंधन सरकार ने 2000 सॉरी महागठबंधन सरकार ने 10 लाख नौकरी का जो वादा किया है, हम उस कायम उस पर कायम है और उससे पूरा करके दिखाएँगे। ये दोस्तों मैं नहीं कर रहा हूँ, ये जो है प्रोफेसर चंद्रशेखर शिक्षा मंत्री जी का ये स्टेटमेंट है, आप Twitter हैंडल पर जाकर देख सकते हैं। ये दोस्तों इस वक्त की बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है। और जैसा कि आप लोग को पता है, कल यानी 24 तारीख को जो है कैबिनेट में जो बैठक होने वाली है उसका भी जो है यहाँ पर कल ही जो है इसका लेटर भी जारी कर दिया गया है। जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे 24 तारीख को कैबिनेट बैठक होने वाली है साढ़े ग्यारह बजे। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों कल की जो बैठक होने वाली है उससे निवाली 99% लग रहा है हमें कि निवाली जो है इस बार आ जाएगी, जैसा शिक्षा मंत्री का लगातार स्टेटमेंट निकल के आ रहा है चैनल के माध्यम से, अलग-अलग चैनल के माध्यम से। और पहले ही जो है शिक्षा मंत्री दो दिन पहले जो है कह चुके हैं कि जो अगली कैबिनेट होने वाली है 24 तारीख को, उसमें जो है निवाली आपकी आ जाएगी। अब देखने वाली बात होगी क्योंकि यहाँ पर सीटेड बीटेड अगर आ जाती है तो यहाँ पर ऐतिहासिक दिन होगा। तो यहाँ पर दोस्तों कल जो है 24 तारीख है और 24 घंटे आपके पास है, आपके पास निवाली जो है जा, अगर जारी होती है तो आपके पास जो है निवाली आ जाएगी, 24 घंटे का टाइम है। अब देखने वाली बात होगी दोस्तों, क्या शिक्षा मंत्री जो अभी अलग-अलग न्यूज़ चैनल पर स्टेटमेंट दे रहे हैं कि क्या उनके बयान सत्य होते हैं, वो दोस्तों आने वाले समय पर कल ही ये पता चलेगा साढ़े ग्यारह बजे के बाद, यानी कैबिनेट बैठक होने के बाद। और आपको क्या लगता है दोस्तों कि क्या कल जो कैबिनेट बैठक होने वाली है क्या उसमें निवाली आएगी? तो आप लोग इस पर comment अपनी राय जो है दे सकते हैं। मेरा जो राय दोस्तों था, मुझे लग रहा है 99% जो है इस बार आने की पूरी संभावना है, ठीक है। और देखने वाली बात होगी कल जो है ऐतिहासिक दिन होने जा रहा है। सीटेट बीटेट जो भी पास किए हैं, लगातार 3-4 सालों से जो प्रतीक्षा कर रहे हैं कि हमारी बहाली, तो कल शायद जो है आपकी जो इंतज़ार की घड़ी है वो जो है ख़त्म हो सकती है। इससे पहले भी दोस्तों शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर जी ने जो है ट्वीट किया है, इसको लेकर आप देख देख पा रहे होंगे। अगर पिछले दिन का आपको अगर ट्वीट दिखाएँगे तो जैसा कि आपके स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, जल्द सातवें चरण की नियुक्ति होने जा रही है। वर्ष 2023 नियुक्तियों का वर्ष होने वाला है। कोई अभ्यर्थी घबराए नहीं। महीने भर के अंदर, उस समय कहा गया था कि महीने भर के समय जो है अंदर नियोजन नियमावली आपके बीच आ जाएगी। सारी मेधा सूची योग्यता और शिक्षक पात्रता के आधार पर बनेगी, यानी सिक्सटी फोर्टी पर जो है मैंने कम्युनिटी पर डाला हुआ है हर एक सब्जेक्ट का, आप लोग उस पर पोल जरूर दीजिएगा, उससे पता चलेगा अनुमान दोस्तों कि कितना मेरिट जाने वाला है, आखिर जो पास किए हैं वो कितना तक बन रहा है। ठीक है, लिखा है जिला प्रशासन के नेतृत्व में बहाली होगी। पहले 9000 निकाय में थी, अब जो है अड़तीस जो निकाय है उस पर पत्र मतलब नियुक्ति पत्र बाट बंटवारा होगा। किसी गड़बड़ी की कोई गुंजाइश नहीं है, मतलब जिन जितना जिला होगा उतना नियोजन इकाई जो है बनाई बनाई जाएगी। और लगातार दोस्तों शिक्षा मंत्री का स्टेटमेंट आ रहा है Twitter के माध्यम से, अलग-अलग न्यूज चैनल के माध्यम से। अब देखने वाली बात होगी, कल का दिन खास होने वाला है सीटेड वीटेड अभ्यर्थियों के लिए, तो कल का दिन हम लोग इंतजार करेंगे। ठीक है, अपनी राय दोस्तों आप comment बॉक्स में दे सकते हैं।